अब HC Verma geometrical optics chapter 18 का एक्सरसाइजेस का question number 2। A concave mirror forms an image of 20 centimeter high object on a screen placed 5 meter away from the mirror. एक concave mirror दिया हुआ है और इस mirror से 5 मीटर की दूरी पर, 5 मीटर की डिस्टेंस पर एक स्क्रीन है जिस पर 20 सेंटीमीटर हाई object की इमेज फॉर्म हो रही है। मतलब क्या क्या दिया हुआ है हमको? 20 सेंटीमीटर हाई object मतलब यह हाइट ऑफ object कितनी दी है वो 20 सेंटीमीटर, ये हाइट ऑफ object है। और स्क्रीन कहां पर रखी हुई है? 5 metre away from the mirror, उसके ऊपर इमेज फॉर्म हो रहा है, मतलब v भी दिया हुआ है। V कितना दिया हुआ है? ये विदाउट साइन हम लिख रहे हैं। V कितना है? वो है 5 मीटर, 5 मीटर या इसको 500 सेंटीमीटर बोल सकते हैं। 500 सेंटीमीटर पर इमेज फॉर्म हो रहा है और क्योंकि इमेज फॉर्म हो रही है स्क्रीन पर, तो यदि इमेज को हम स्क्रीन पर ऑब्टेन कर पाते हैं, यानी वो इमेज कैसी है? इमेज है रियल। ये बात यहां से हमको समझनी है कि if the image is formed on the screen then it must be a real image. तो O मतलब हाइट ऑफ object दिया है 20 सेंटीमीटर, इमेज डिस्टेंस दी हुई है 500 सेंटीमीटर, तो ये तो पहली बात हुई। The height of image is 50 centimetre, image की हाइट दी हुई है मतलब आई, इसको आप एच ओ और एच आई भी लिख सकते हैं। ओ को रिप्रेजेंट किया है मैंने ओ से हाइट ऑफ object को, और हाइट ऑफ इमेज को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं आई से, तो वो है 50 सेंटीमीटर। 20 सेंटीमीटर हाइट की object की इमेज 50 सेंटीमीटर हाइट वाली है, मतलब कैसी हो गई है वो? एनलार्ज्ड। आगे बोल रहे हैं find the focal length of the mirror and distance between the mirror and the object. तो हमको पता है कि डिस्टेंसेस हम मेजर करते हैं कहां से? पोल से। तो यह है मान लो वो स्क्रीन, तो स्क्रीन पर बन रही है इमेज, इमेज यहाँ कहीं स्क्रीन पर ऑब्टेन हो रही है, तो वो कैसी है? रियल है, और रियल है तो वो इन्वर्टेड होगी। और ये डिस्टेंस हमको दे रखी है कितनी? ये डिस्टेंस दे रखी है 500 सेंटीमीटर के बराबर, 500 सेंटीमीटर। हमको object डिस्टेंस पता करनी है और focal length भी मालूम करनी है, दो चीजें पता करनी है। अब यहाँ पर height of object, height of image given है, तो हम बात करेंगे मैग्निफिकेशन की। मैग्निफिकेशन क्या होता है? मैग्निफिकेशन कौन सा मैग्निफिकेशन होता है ये? तो ये है लैटरल मैग्निफिकेशन।
Object और इमेज को हम परपेंडिकुलर टू प्रिंसिपल एक्सिस रखते हैं, तब हाइट ऑफ object और हाइट ऑफ इमेज के बीच जो रिलेशन होता है उसको कहते हैं मैग्निफिकेशन। पता होगा आपको मिरर्स के लिए होता है with minus sign V by U. I by O तो होता ही है height of image to height of object, पर मिरर्स के लिए होता है माइनस वी बाय यू। अभी हम इसका सिर्फ मैग्नीट्यूड ले रहे हैं ताकि हमको यू और वी के बीच में रिलेशन पता हो जाए। सिर्फ मैग्नीट्यूड, m बराबर होता है I by O, height of image कितना है 50, हाइट ऑफ object कितना है 20। फिर इधर वो माइनस साइन नहीं लेंगे, अभी माइनस साइन नहीं लेंगे, 50 बाय 20 v, v कितना है 500 और u हमको पता करना था, यहाँ बोला था find distance between the mirror and the object, तो वो u यहाँ से फाइंड आउट हो जाएगा। दिख रहा है आपको हजार बटे ये हो जाएगा थाउजेंड, थाउजेंड बाय फाइव, तो कितना हुआ दो सौ, दो सौ सेंटीमीटर यानी टू मीटर, यानी object डिस्टेंस कितना है टू मीटर। दो मीटर पर object रखी है, पांच मीटर पर उसकी इमेज फॉर्म हो रही है। तो यहाँ बना देता हूं मैं इसको, object को, कितनी दूर है ये पोल से, दो मीटर की दूरी पर, मतलब 200 सेंटीमीटर पर। तो ये हो गई object और ये उसकी इमेज जो स्क्रीन पर ऑब्टेन हुई है। तो एक आंसर तो हमारा आ गया। अब हमको चाहिए focal length. अब focal लेंथ निकालने के लिए हम mirror इक्वेशन यूज करेंगे। Mirror इक्वेशन क्या होती है, one by F equals to one by V plus one by U. अब एफ फाइंड करना है, ये अननोन है, इसको साइन नहीं देंगे, हालांकि हमको पता है कॉनकेव की focal length नेगेटिव होती है, पर यहाँ साइन नहीं देंगे उसे। क्या करें, v की जगह क्या डालेंगे 500, वन बाय फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर में और u भी सेंटीमीटर में। अब v कैसा होगा, पर साइन कन्वेंशन के अकॉर्डिंगली ऐसी जा रही होंगी इंसिडेंट रेज, सब डिस्टेंसेस p से मेजर करेंगे तो ये होगी इमेज डिस्टेंस। इसको लेना है माइनस साइन के साथ में, मतलब minus one by five hundred. U कैसा होगा, u is also negative, वो भी इंसिडेंट रे के ऑपोजिट है, तो minus one by two hundred equals to one by F. अब फिर से क्या करते हैं, हम थाउजेंड से पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो thousand by F equals to यहाँ क्या आएगा माइनस टू और यहाँ आएगा माइनस फाइव, माइनस फाइव यानी एफ कितना हो गया, एफ हो गया माइनस साइन के साथ thousand upon seven, thousand upon seven. तो कैलकुलेटर से आप इसको सॉल्व कर लेना, यह है one forty two 142.8 सेंटीमीटर, माइनस साइन के साथ 142.8 सेंटीमीटर या फिर माइनस 1.43 मीटर भी आप इसको बोल सकते हैं। पीछे आंसर देख लेना आप, सेंटीमीटर में है या मीटर में है। तो ये इसका आंसर है। अब माइनस साइन क्या सिग्निफाई करता है कि इसकी फोकल लेंथ नेगेटिव है और होगी ही होगी। वो कितनी है? 142.8, मतलब यहाँ कहीं इसका फोकस होगा 143 सेंटीमीटर पर, और ये 200 पे रखा हुआ है। इसका मतलब object is placed between F and C, उसकी इमेज को फॉर्म कहाँ होना है? बियॉन्ड सी। कैसी होगी वो? रियल, इन्वर्टेड और एनलार्ज्ड। उसी को हमने स्क्रीन पर ऑब्टेन किया हुआ है। तो ये दोनों आंसर्स आ गए। यह है यू 2 मीटर या 200 सेंटीमीटर, और यह है फोकल लेंथ 143 सेंटीमीटर भी बोल सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली, मीटर में 1.43 मीटर। तो ये इस क्वेश्चन के आंसर्स।